की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड के इतिहास के बारे में और उत्तराखंड के इतिहास को शुरू करते हैं हम प्रागैतिहासिक काल से। दोस्तों, इस काल की जानकारी पुरातात्विक स्थलों या फिर जो पुरातात्विक तत्व हमको प्राप्त हुए हैं उनसे हमको पता चलता है। तो इस काल में जो भी मानव की भूमिकाएँ थी उनके बारे में हम बहुत सारे स्रोतों के माध्यम से जानते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम पुरातात्विक स्थल जो हैं और पुरातात्विक जो स्रोत हैं उत्तराखंड में जो प्राप्त हुए हैं उनके बारे में बात करेंगे, जिससे कि हमको इस काल की बहुत सारी जानकारियाँ प्राप्त होती हैं और उत्तरा उत्तराखंड के इतिहास को जानने में मदद मिलती है। तो ये पुरातात्विक जो स्थल हैं और जो जो तत्व हैं वो कौन-कौन से हैं, जैसे मृतभांड, शैलचित्र, गुफाएँ और जो कंकाल आदि जो हमको मिले थे, इनसे यहाँ पर अनुमान लगाया जाता है इतिहास का। तो इस तरह से ये मिलते हैं, ये मिले थे देवीधुरा चंपावत उत्तराखंड से। हैनवुड नामक व्यक्ति ने इनको 1856 में उत्तराखंड के पुरातात्विक स्रोतों की खोज की थी। इसलिए उत्तराखंड के पुरातात्विक स्रोतों की, की खोज का श्रेय जो है हैनवुड को जाता है और उसने देवीधुरा से महापाषाणकालीन पुरावशेषकों की खोज की थी। तो महापाषाण काल की यहाँ पर जो खोज का श्रेय जाता है वो जाता है हैनवुड को, जिसने कि 1856 में इसकी खोज की थी। और ये जो स्थल हैं वो हैं पिथौरागढ़, चमोली, उत्तरकाशी, अल्मोड़ा और ये बहुत सारे स्थल हैं जहाँ पर उत्तराखंड के पुरातात्विक स्रोतों की खोज हुई थी। तो अभी हम अलग-अलग जिलों के हिसाब से इन पुरातात्विक जो है स्रोत हैं इनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे और देखेंगे कि किस ज़िले में जो है क्या मिला जिससे कि हमको इतिहास के बारे में पता चलता है। तो उन्नीस सौ बावन और उन्नीस सौ तिरपन में यज्ञदत्त शर्मा नामक एक व्यक्ति ने हरिद्वार के बहादुराबाद से पाषाणकालीन अवशेषों की खोज की थी। तो इस तरह से दोस्तों हम इन स्थलों के बारे में और भी बहुत कुछ जानेंगे कि इनकी खोज कहाँ कहाँ पर और किस ज़िले में हुई थी। तो अगर हम पिथौरागढ़ की बात करें तो पिथौरागढ़ के बनकोट क्षेत्र से आठ ताम्रपत्र जो कि मानवाकृतियाँ थी वो प्राप्त हुई हैं और इनकी खोज उन्नीस सौ उन्नबे में हुई थी। इसके बाद बात करते हैं चमोली की। तो चमोली की जो ग्वारिख्या गुफा है जो कि बहुत फेमस है, तो इस गुफा की खोज का श्रेय जाता है राकेश भट्ट को। तो आपको इन चीज़ों को नोट करना है और इनके जो खोज करता है उनको उनका नाम नोट करना है। तो राकेश भट्ट को इस गुफा को खोजने का श्रेय मिलता है और यह गुफा जो है वह चमोली जिले के डुंगरी गांव में अलकनंदा अलकनंदा नदी के किनारे पर स्थित है। इस गुफा से लोमड़ी, भेड़, बारहसिंगा और मानव के इकतालीस रंगीन चित्र प्राप्त हुए, जिसमें आठ चित्र जो हैं वो मानव के हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं इसके बाद जो चमोली ज़िले में एक और हमको मिलता है मलारी गांव। तो यह मलारी गांव जो है, यह गांव चमोली के धौलीगंगा घाट पर स्थित है। तो इस गांव से नर कंकाल, मिट्टी के बर्तन और मिलता है पाँच दशमलव दो किलो का सोने का मुखावरण। काले व धूसर रंग के चित्रित मित्र भांड यहाँ से प्राप्त होते हैं। तो यह जो स्थल है वह काफ़ी फेमस स्थल है और 2001-2002 में गढ़वाल विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं द्वारा इस गांव में इन पुरातात्विक स्रोतों की खोज की गई थी। इस गांव में दो बार खोज की गई और पहली बार यहाँ पर उन्नीस सौ तिरासी में खोज की गई थी। उसके बाद फिर 2001-2002 में गढ़वाल विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं द्वारा खोज की गई। 1956 में शिव प्रसाद डबराल द्वारा यहाँ समाधान, वह जगह जहाँ पर शवों को दफनाया और रखा जाता है, उसकी खोज की गई थी और साथ में राहुल सांकृत्यायन ने इस समाधान को खस जाति का बताया, यह खस जाति से संबंधित था। इसके बाद हम बात करते हैं किमनी गांव की। यह भी चमोली जिले के थराली के पास में स्थित है और इस गांव में भी पशुओं के शैल चित्र, हल्के सफ़ेद रंग के चित्रित हथियार यहाँ पर प्राप्त हुए हैं। और इस तरह से हमको प्राग जो प्रागैतिहासिक काल है उसमें उसके बारे में चमोली ज़िले से प्राप्त ये जानकारियाँ थी। इसके बाद हम बात करते हैं उत्तरकाशी में। तो उत्तरकाशी ज़िले में यहाँ पर हुडली क्षेत्र से नीले रंग के शैल चित्र प्राप्त हुए हैं और ये क्षेत्र उत्तरकाशी के यमुना घाटी पर स्थित हैं। तो आपको ये भी नोट करना है। इसके बाद हम बात करते हैं अल्मोड़ा ज़िले की। तो अल्मोड़ा ज़िले में जो है बहुत ही फेमस है लाखू उड्यार, जिसको कि लाखू गुफा कहते हैं। 1961 में इस गुफा को खोजा गया था महेश्वर प्रसाद जोशी के द्वारा और यह गुफा अल्मोड़ा ज़िले के बाड़े छीना के पास दलबैंड में सुयाल नदी के पास में स्थित है। इस गुफा में पशुओं व मानव के रंगीन चित्र प्राप्त हुए हैं। इस गुफा के शैल चित्रों की तुलना मध्य प्रदेश में जो भीमबेटका की गुफा है उन शैल चित्रों से इनकी तुलना की जाती है। इसके साथ ही यहाँ नागफनी के आकार का एक भव्य शिलाश्रय भी मौजूद है और सामूहिक नृत्य करती हुई मंडली के चित्र भी यहाँ पर प्राप्त हुए हैं, जो कि आप अभी यहाँ पे इस चित्र में देख पा रहे हैं। तो ये यहाँ पर प्राप्त हुए हैं। इसके बाद हम बात करते हैं कसार देवी मंदिर, जो कि अल्मोड़ा में ही स्थित है। यह मंदिर अल्मोड़ा ज़िले से आठ किलोमीटर की दूरी पर कश्यप पहाड़ी की चोटी पर स्थित है और यह मंदिर दूसरी शताब्दी से यहाँ पर स्थापित माना जाता है। इसके साथ साथ यहाँ से चौदह नर्तकों का सुंदर चित्र प्राप्त हुआ है।
अब और बात करते हैं अल्मोड़ा ज़िले में ही फल सीमा नामक स्थान की। तो यह स्थान अल्मोड़ा ज़िले के हवालबाग तहसील में स्थित है। यहाँ से प्राप्त होती हैं नृत्य मुद्रा और योग मुद्रा वाली मानव आकृतियाँ और यहाँ दो चट्टानें प्राप्त हुई जिनमें कप मार्क्स प्राप्त हुए हैं। इसके बाद हम बात करते हैं जाखन देवी मंदिर की और यह अल्मोड़ा में ही स्थित है। तो यह जो मंदिर है यह अल्मोड़ा ज़िले के धरनौल में स्थित है और इस मंदिर से यक्षों के निवास की पुष्टिकरण यहाँ पर होता है कि उत्तराखंड में यक्षों का निवास स्थान भी था। पांचवा स्थान है पेटसाल और फड़का नौली। तो पेटसाल से उन्नीस सौ उन्नबे में कत्थई रंग की मानव आकृतियाँ प्राप्त हुई हैं और उन्नीस सौ पिचासी में फड़का नौली की खोज की गई थी। इन दोनों स्थानों की खोज यशोधर मठपाल के द्वारा मानी जाती है और ये दोनों स्थान सुयाल नदी के पास में स्थित हैं। ल्वेथाप नामक स्थान यह भी लाल रंग के चित्रित शैलाश्रयों से यहाँ पर प्राप्त हुए हैं। ल्वेथाप में भी लाल रंग के जो हैं शैलाश्रय प्राप्त हुए हैं। अब बात करते हैं कालसी के शिलालेखों की। ये तो आप जानते हैं कि यह स्थान देहरादून के उत्तर में टोंस नदी और यमुना नदी के संगम में स्थित हैं और दो सौ सत्तावन ईसा पूर्व में सम्राट अशोक द्वारा इस अभिलेख को कालसी में स्थापित किया गया था। तो यह एक शिलालेख है जो कि हमको यहाँ पर मौर्य काल की जानकारी देता है और यह अभिलेख पाली भाषा और ब्राह्मी भाषा में लिखा गया है। ब्राह्मी लिपि है जिसमें कि यह लिखा गया है। इस अभिलेख में अशोक द्वारा यह घोषणा की गई थी कि उसने अपने राज्य में हर स्थान में मनुष्य और पशुओं के लिए चिकित्सा की व्यवस्था कर दी है और इसके साथ इस अभिलेख में लोगों से हिंसा को त्यागने और अहिंसा को अपनाने की बात की गई थी। तो इससे यह भी पता चलता है कि सम्राट अशोक ने अब जो है यहाँ पर बौद्ध धर्म का अनुसरण करते हुए युद्ध को त्याग करने की बातें की हैं और साथ में यह अब अहिंसा के पथ पर चल रहे हैं और इन्होंने हिंसा को त्यागने की बात की है। तो इस प्रकार से हमने उत्तराखंड के इतिहास को जानने के लिए जो हमको पुरातात्विक स्थान थे, जो पुरातात्विक जो स्रोत थे, उनके बारे में जाना और यहाँ पर मुझे उम्मीद है कि आपको काफ़ी जानकारियाँ प्राप्त होगी होंगी और आपके जो है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये जानकारियाँ आपके लिए महत्वपूर्ण होंगी। फिर से हम अगले वीडियो में आपके साथ आएंगे उत्तराखंड के और भी जो स्रोत हैं जिनके हमको उत्तराखंड के इतिहास की जानकारी मिलती है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं, धन्यवाद।